दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप mungfali का बिज़नेस कैसे स्टार्ट करेंगे और सबसे सस्ता mungfali आपको कहाँ मिलेगा और इस ठंडी के मौसम में यदि आप बिजनेस करना चाहते हैं कम पूंजी से, तो हर रोज़ मैं एक आपके लिए नया आइडिया लाता हूँ। तो आज मैं फिर आपके लिए mungfali का एक नए तरीके से आइडिया लेकर आया हूँ। इस वीडियोस को आप ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा, बड़े प्यार से आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। और इस चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब किए रहेंगे तभी आप, आप मेरी आने वाली जो भी वीडियोज़ हैं उसके बारे में आप जान पाएंगे। तो चलिए हम बिना देरी के आपको बताते हैं कि आप mungfali का बिज़नेस कैसे स्टार्ट करेंगे। और यदि आप गांव में रहते हैं या फिर शहर में रहते हैं, कहीं पे भी रहते हैं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ठंडी के मौसम में अभी लोहड़ी आने वाला है, है ना, खिचड़ी बोलते हैं देहात गाँव में, है ना, मकर संक्रांति बोलते हैं जो जनवरी में चौदह तारीख को आ, ये त्यौहार मनाया जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो त्यौहार है ये मतलब पूरे भारत में मनाया जाता है, ठीक है। अगर आप उत्तर प्रदेश हैं, झारखंड, बिहार, कहीं से भी मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, तो आप लोग ये खिचड़ी का मकर संक्रांति के नाम से जो पर्व मनाया जाता है आप सभी लोग जानते होंगे। तो उसमें सबसे ज़्यादा जो है mungfali, ठीक है, और जो भी मतलब कि गर्म सामान होते हैं ना, जो सोन लगते हैं, वो चीज़ जो है ज़्यादा लोग खाते हैं, जलाते हैं और उसकी पूजा याचना भी होती है, ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले ये क्लियर कर दूं कि अगर अभी आज के डेट में देखिए ये बारह महीना चलने वाला है, बट काफ़ी लोग हैं जो बारह महीना इसको सोचते हैं कि उसी रेट में मिलेगा, तो ये आपकी भूल है, ये बारह महीना उसी रेट में कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। इसका भी एक सीजन होता है, जैसे मान लीजिए अभी ये महीना चल रहा है, अभी आपका ये दिसंबर चल रहा है, जनवरी फरवरी है ना, मार्च तक जो है आपका ये बहुत ज़्यादा इसका डिमांड है और बहुत लोग इसका यूज करते हैं। अभी आप लोग जानते हैं जो काजू बादाम किशमिश वगैरह है वो कितना महंगा है, हज़ार रुपये किलो, आठ सौ रुपये किलो है ना, नौ सौ रुपये किलो है, इस हिसाब से उसका रेट है। तो जो मतलब मिडिल क्लास के लोग होते हैं या फिर आ, मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि पैसे नहीं होते यार, तो लोग जो है mungfali का सेवन करते हैं और mungfali से है ना हमें एनर्जी मिलती है और उससे जो है कभी दिल का रोग नहीं होता, ऐसा डॉक्टर बोलते हैं। मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, मगर लोग ऐसा बोलते हैं, वो मैं आपको बता रहा हूँ, आपने भी सुना होगा, ठीक है। तो लोग जो है ठंडी में इसको ज़्यादा खाते हैं, जो इंसान खाता है ठंडी में दूध में डाल करके उसको ठंडी नहीं लगती है, जाड़ा नहीं लगता है, ऐसा लोग मानते हैं बुजुर्ग लोग, ठीक है। तो इसका डिमांड जो है सबसे ज़्यादा ठंडी में होता है। तो करना क्या है, जैसे आप लोग इसका बिजनेस करना चाहते हैं तो बहुत मैंने आप लोगों को बताया कि ठेला पे रेडी पे बेच सकते हैं, लेकिन नहीं, आज मैं ऐसा नहीं बताऊंगा। आज आप इसको सस्ता खरीद करके सस्ता देंगे और उसको देंगे जो ऑलरेडी बेच रहे हैं, जो ठेले पे वगैरह बेच रहे हैं, उनको आप जब देंगे सस्ता तो वो आपसे माल लेंगे। तो दिक्कत वाली बात यही आ जाती है ना कि भाई हमें सस्ता कहाँ मिलेगा। देखिए मैं आपको डिटेल में बता रहा हूँ, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, है ना, इन चार जगह पे जो है आपका ये मूंगफली का जो है ज़्यादा अधिक मात्रा में पैदावार होता है और पाया जाता है। हमारे यहाँ भी गांव में लोग खेती करते हैं मूंगफली का, तो यहाँ पे भी जो है आ, बहुत सस्ता होता है। कहने का मतलब है कि काफ़ी लोग बोलेंगे कि आपने थंबनेल में लिखा है कि तीस रुपये किलो। जी हाँ, कभी-कभी एक ऐसा वक्त आता है जहाँ पे तीस पैंतीस रुपये किलो भी मिलता है, बट आज के डेट में अगर मतलब अभी सीज़न थोड़ा निकल रहा है तो आज के डेट में आपको चालीस से पचास रुपये के बीच में आराम से आपको एक के जी मूंगफली मिल जाएगा, कच्चा वाला, ठीक है। अगर आप उसको भुनवाते हैं, अगर आप उसको भुनवाते हैं और भुनवा करके उसको वैसे ही होलसेल में देते हैं, देखिए दिक्कत ये आती है कि जब कच्चा होता है तो उसमें वज़न ज़्यादा होता है, जब वो उसको भुनवा देते हैं मतलब भुजवा देते हैं ऐसा बोल सकता हूँ मैं, तो उसका वज़न जो है वो कम हो जाता है। बट आप कच्चा खरीदेंगे और कच्चा बेचेंगे तो फ़ायदा है, अगर आप भुनवा करके बेचेंगे तो कम फ़ायदा होगा, महंगा बिकेगा बट फ़ायदा कम होगा। अगर आप लोग चाहें तो इसका बोरी का बोरी जो है मंगवा करके खरीद करके, देखिए मैं ये नहीं कहता कि आप ट्रक ट्रक मंगवा लीजिए या फिर खरीद लीजिए, आप पहले सर्च कर लीजिए कि कहाँ पे ये मिलता है। जहाँ पे मैं बता रहा हूँ, अगर आप इन चार जगह से हैं तो आपको पता होगा, वैसे आपके यहाँ भी होता होगा, ठीक है, आपके यहाँ भी मूंगफली की खेती होती होगी, बट जो तरीका मैं बता रहा हूँ इस तरीके से कोई नहीं करता है। करना क्या है, आपने जैसे मान लीजिए दो तीन क्विंटल आपने खरीदा, खरीद करके उसको अगर देखिए वो उसमें भी दो तरीका है, अगर आप चाहें तो उसको पैकेट बनवा करके बेच सकते हैं, अगर आप चाहें तो किलो किलो के भाव पे भी बेच सकते हैं, सस्ता खरीद करके और कुछ प्रॉफिट लेकर के उसको बेच सकते हैं। अगर आप चाहें तो उसको जो कच्ची वाली मूंगफली होती है उसको बुनवा करके उसका पैक करा के प्लास्टिक में या फिर आ, मतलब पैकिंग वाली जो मशीन आती है उससे आप पैक करके उसको सेल कर सकते हैं, पाँच पाँच रुपये आधा किलो, मतलब अलग अलग ग्राम के अलग अलग वजन के हिसाब से, ठीक है, उसको सेटिंग करके बेच सकते हैं। अगर आप लोग चाहें तो ये भी कर सकते हैं, अगर आप लोग चाहें तो इसको कच्चा खरीद कर कर सिर्फ भुनवा करके भी बेच सकते हैं। और जितने लोग आप जानते होंगे ठेले रेड़ी पे बेचते हैं, है ना, तो अगर आप दूर से मंगाएंगे तो सस्ता मिलेगा। कहने का मतलब है अगर आपके गांव में ये पैदा नहीं होता है तो आप जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं दूर से ही मंगाएंगे, और जब वहाँ से मंगाएंगे तो उसका ट्रांसपोर्ट खर्चा होगा आने जाने का, ठीक है, फिर उसका मार्केटिंग मतलब जो होता है खर्चा वो लगेगा। तो ये सारा कुछ आप इंक्लूड करके और जब आप लोगों को बता मतलब देंगे, मतलब लोगों को देंगे तो उनको थोड़ा सस्ता लगेगा बट आपको थोड़ा महंगा मिलेगा। लेकिन अगर आपके आसपास मिलता है, अगर आपके नज़दीक में कहीं मिलता है जहाँ पे ट्रांसपोर्ट खर्चा कम हो, ठीक है, और आप ऐसे जगह को जानते हैं जहाँ पे ये मिलता है, वहाँ से खरीद करके अगर आप इसको सेल करते हैं, बेचते हैं, है ना, उसी मतलब होलसेल रेट में, मैं ये नहीं कहता कि फुटकर में, फुटकर में तो सौ रुपये किलो भी मिलेगा, है ना, अस्सी नब्बे सौ रुपये किलो मिलता है फुटकर में, बट लेकिन इसका भी रेट कोई फिक्स नहीं है कि ये इतना पे ही रहेगा, हो सकता है कि ये ऊपर नीचे भी हो मतलब रहेगा, ऐसा नहीं है कि एक जगह बस उतना रहेगा तो उतना ही रहेगा, नहीं, इसका रेट भी कभी डाउन और ऊपर होता है, ठीक है। बहुत से लोग होंगे जो ये मेरी बात है उनको समझ में नहीं आ रही होगी, अगर आप लोगों को समझ नहीं आ रही है तो मैं सीधा सा एग्जाम्पल आपको बता देता हूँ।
कि आप जब सस्ता खरीदे रहेंगे ना तभी आप सस्ता दे पाएंगे, ठीक है। सस्ता जब खरीदे रहेंगे तभी सब सस्ता दे पाएंगे, और ये सस्ता आपको तभी मिलेगा जब, अच्छा एक बात और मैं आपको बता दूं, मैं चाहूं तो इस डिस्क्रिप्शन में किसी का नंबर दे दूं, बात कर करके आप मंगा सकते हैं, बट वैसा नहीं मैं करना चाहता। हो सकता है कि क्या पता वो बंदा ही फ्रॉड निकल जाए, क्या पता आपका ज़्यादा महंगा पड़ जाए, तो उससे अच्छा है कि आप खुद तलाशेंगे, खुद उसको मतलब देखेंगे कि कहाँ मुझे मिल रहा है, है ना। मैंने चार जगह बताया, इन चार जगह में आप इंटरनेट से सर्च करके पता कर सकते हैं, या फिर जो ऑलरेडी लोग कर रहे हैं उनसे बात करके, उनसे पता करके जो है आप कर सकते हैं, ठीक है। ये दो तरीका ठीक है, आप खुद प्रैक्टिकल देख करके अपने आंखों से खरीदेंगे ना, या फिर जा करके विजिट करके देख करके लेंगे तो ये सबसे बेटर रहेगा, ठीक है। फ़ोन वोन के चक्कर में मत रहिएगा, या फिर हो सकता है कि आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाए, तो इससे बच के रहिएगा। आप प्रैक्टिकल जा करके अपने आंखों से देख करके उनसे बात करके फिर खरीदेंगे तो सबसे बेटर रहेगा। तो यही कुछ ideas था, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूं। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि जो बहुत लोग हैं जो मेरे से वीडियोस बनवाना चाहते हैं, अपने वीडियोस को जो है अपने मेरे चैनल्स पे डलवाना चाहते हैं अपने बिजनेस के बारे में, तो मैं ईमेल आईडी दे रखा हूं, आप उससे मुझे कांटेक्ट कीजिए, अपना कंपनी वाले जो भी नाम गाम है वो बताइए और बताइए, फिर मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। जो उसका चार्ज होगा मैं आपको बता दूंगा। अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो मैं ईमेल आईडी दे रखा हूँ। बहुत लोग मांगते थे, अगर मैं निकाल दिया था जब उसमें से, तो बहुत लोग मांगते थे भाई अपना ईमेल दीजिए, ईमेल दीजिए, अब मैं दे दिया हूँ, ठीक है। तो शायद आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो चुका होगा कि हाँ आपको क्या करना है। एक चीज़ और, डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया है जो मेरा RkTull blogs का चैनल है, अगर आप चाहें तो उसको भी विजिट करके चेकआउट कर सकते हैं। उसके बारे में मैं अपने बारे में वहाँ पे भी अपने बारे में अपलोड करता रहता हूँ, तो उस वीडियोज़ को भी आप जा करके देख सकते हैं। तो यही कुछ mungfali के बारे में सर्च करके आपको बताया था। अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए ideas के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।